ये एक ऐसा मीठा है जो हमारे घर में सभी को पसंद है। आप इसको यहाँ पर dessert कह सकते हैं या sabudana kheer कह सकते हैं। हम इसे बिल्कुल अलग तरीके से बनाएंगे और आठ से दस मिनट में ये खीर बनकर तैयार हो जाएगी। यहाँ पर हमने छोटे वाले जो सबसे बारीक वाले sabudana आते हैं उनका इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर वन चौथाई कप आपको sabudana लेना है। अगर आप इसको मेजरमेंट से बनाएंगे तो एक परफेक्ट खीर बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर वन चौथाई कप हमें sabudana लेना है। इनको अच्छे से वॉश कर लेंगे पहले। तो इनको मैं वॉश करके लाती हूँ। अब इसके बाद यहाँ पर हमने इनको वॉश कर लिया, इनको साइड से रखते हैं। अब इनको यहाँ पर हमें बॉईल करना है। तो एक दूसरी कढ़ाई में हम पानी रखेंगे। तो यहाँ पर गैस पर हम कढ़ाई रख देंगे और पानी को यहाँ पर हल्का गुनगुना होने देंगे। उसके बाद इसमें साबूदाने ऐड करेंगे। साथ ही साथ हम यहाँ पर दूध भी बॉईल होने के लिए रख देंगे। तो हमने दोनों चूल्हे स्टार्ट कर लिए हैं। तो इसमें यहाँ पर हम एक लीटर दूध ऐड कर देंगे। वन चौथाई कप आपको sabudana लेना है, उसमें एक लीटर दूध आपको लगेगा। तो यहाँ पर दूध को हम बॉईल होने देते हैं। तो इसको इस तरह से चलाते हुए बॉईल करना है। इस तरह से अगर आपने इस खीर को बनाई ना, बहुत टेस्टी और बहुत मज़ेदार खीर बनकर तैयार होती है। तो देखिए पानी में अच्छा सा बॉईल आ चुका है। जो साबूदाने हमने वॉश करके रखे थे उनको इसमें ऐड कर देंगे और पाँच से छः मिनट के लिए इनको मीडियम फ्लेम पे बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने से जो हमारा sabudana होता है वो एकदम खिला खिला रहता है खीर के अंदर। तो इस तरह से अगर आप खीर बनाएंगे ना तो बाकी सारे तरीके भूल जाएंगे, इतनी मज़ेदार खीर बनकर यह तैयार होती है। दूध भी हमारे यहाँ पर साथ साथ बॉईल हो रहा है। तो दूध में एक बॉईल आने देंगे। उसके बाद इसमें हम यहाँ पर एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालेंगे जिससे हमारी खीर बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर साबूदाने को भी हम चलाते रहेंगे ताकि साबूदाने तले में बिल्कुल भी ना लगे। तो पाँच से छः मिनट हमें इन्हें बॉईल करना है साबूदाने को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साबूदाने हमारे यहाँ पर ट्रांसपेरेंट से हो चुके हैं। तो यहाँ पर गैस बंद कर देंगे और इनको यहाँ पर निकाल लेंगे। तो इस तरह से आप कोई भी चलनी ले सकते हैं। तो इसका यहाँ पर पानी निकाल देंगे। तो सारे साबूदाने को हमने यहाँ पर चलनी में निकाल लिया। इसमें यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। पानी डालने से जो होगा हमारा sabudana एकदम खिला खिला रहेगा ये। तो इस तरह से इसको दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लें वापस से। उसको इसी तरह से हम चलनी में छोड़ देंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर sabudana तो हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए दूध को देखते हैं। अब इसको यहाँ पर साइड में रख देते हैं। तो दूध में भी यहाँ पर बॉईल आ चुका है। जो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है वो है हमारा वनीला कस्टर्ड पाउडर। जी यहाँ पर हमने एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर लिया है जिसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड करके इसको डाल देंगे। इससे जो हमारी खीर का जो टेक्सचर होता है काफ़ी अच्छा होता है और खीर बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो एक बार आप इस तरीके से खीर बनाएं, बहुत ही मज़ेदार खीर बनकर तैयार होगी। कस्टर्ड डालने के बाद आपको इसको यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए पकाना है। दो मिनट के बाद हम इसमें शक्कर ऐड कर देंगे। तो इसको यहाँ पर चलाते हुए पकाएं क्योंकि इसमें कस्टर्ड है वो नीचे जाके बैठ जाएगा तो वो तले में चिपक जाएगा। तो इस तरह से इसको चलाते हुए पका लें। दो मिनट के बाद अब इसमें यहाँ पर हम शक्कर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर एक लीटर दूध में यहाँ पर हाफ कप शक्कर हमें लगेगी। अगर आप मीठा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो शक्कर आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं, पर आधा कप जो इसमें शक्कर होती है वो परफेक्ट मेजरमेंट होता है। तो वन चौथाई कप आपको sabudana लेना है, हाफ कप आपको यहाँ पर शक्कर लेनी है और चार कप आपको यहाँ पर मिल्क लेना है, अगर आप किसी भी कप से मेज़रमेंट कर रहे हैं तो।
तो यहाँ पर इस दूध को हमें छः से सात मिनट के लिए और बॉईल करना है। तो टोटल यहाँ पर हमें सात से आठ मिनट बॉईल करना होता है एक बार इसमें कस्टर्ड डालने के बाद। तो इस तरह से चलाते हुए इसको पकाते रहेंगे। तो इसमें यहाँ पर आप कुछ ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। तो ड्राई फ्रूट आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें कम ज़्यादा ले सकते हैं, जो आपको पसंद है वो ऐड कर सकते हैं, नहीं पसंद है उन्हें स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर टोटल अभी छः मिनट हुए हैं। अब यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट लिए, बादाम की कतरन, पिस्ता और थोड़े से किशमिश और थोड़ा सा इलायची पाउडर लिया है। तो हमने वैसे तो इसमें वनीला कस्टर्ड पाउडर लिया है जिसका काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है इसमें, पर हमने थोड़ा इलायची पाउडर भी ऐड किया है इसमें। अब ड्राई फ्रूट को डालने के बाद एक से डेढ़ मिनट और इनको यहाँ पर हाई फ्लेम पे पका लेंगे इस दूध को। जब ये दूध ठंडा होगा तो थोड़ा गाढ़ा और होगा ये। तो यहाँ पर अब गैस को बंद कर देंगे। आप देख सकते हैं दूध अच्छा खासा सा थिक हो चुका है। अब इसको यहाँ पर गैस बंद कर देंगे, दूध को यहाँ पर नीचे उतार लेंगे गैस से। अब जो sabudana हमने लिया था वो sabudana इसमें ऐड कर देंगे। गरम-गरम में ही हमें ऐड करना है साबूदाने को। तो sabudana डाल के यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। sabudana जब दूध में, गरम-गरम दूध में जाएगा तो वो एकदम खिला-खिला हो जाएगा। तो इस तरह से आप थोड़ा इसको मिक्स कर दें यहाँ पर, जिससे sabudana एकदम खिला-खिला हो जाएगा इसमें। तो एक मिनट के लिए इस तरह से कर दें ताकि sabudana बढ़िया से खिल जाए दूध के अंदर। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी है? अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। और इस तरह से अगर आपके यहाँ पर कोई मेहमान आते हैं तो इस तरह से आप मीठा बनाएं, बहुत ही टेस्टी मज़ेदार मीठा बनकर तैयार होता है ये। तो देखिए साबूदाने यहाँ पर अच्छे से घुल चुके हैं इसमें। अब इसको यहाँ पर बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम अगर आपको इसमें कोई भी साबूदाने के मोटे दाने लगे तो इस तरह से आप चम्मच से कर दें, वो घुल जाएंगे। तो इस खीर को यहाँ पर आप थोड़ा सा ठंडा होने दें, उसके बाद आधा घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। आप चाहें तो इसको गरम-गरम ले सकते हैं, पर ठंडी ये खीर जो बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो यहाँ पर सारी खीर को हमने बाउल में ट्रांसफ़र कर दी। इसको हल्का ठंडा होने देंगे, गरम-गरम को फ्रिज में बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। उसके बाद इसको आधा घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। ठंडा होने के बाद ये खीर काफ़ी थिक हो जाती है। तो आप देख सकते हैं आधा घंटे हमने इसको फ्रिज में रखा है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार इसका टेक्सचर आया है। और मैं क्या बताऊं, इतनी टेस्टी खीर बनकर तैयार होती है। अगर आपने एक बार इस तरीके से खीर बनाई तो बाकी सारे तरीके आप भूल जाएंगे। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं अब हम। तो इस तरह से आप कोई भी कप ले सकते हैं, बाउल ले सकते हैं। और जब आप इस खीर को किसी को खिलाएंगे तो तारीफ़ ही पाएंगे, इतनी मज़ेदार ये खीर बनती है। ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता, बादाम की कतरन और थोड़े से ड्राई रोज़ पेटल ऐड कर देंगे यहाँ पर। जो भी आपको पसंद है आप वो चीज़ इसमें ऐड कर सकते हैं। तो खीर हमारे यहाँ पर एकदम कंप्लीट हो चुकी है। तो इस तरह से मीठा बनाएं और तारीफ़ ही तारीफ़ पाएँ। तो आप इस खीर की थिकनेस देख सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार आई है। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं एक नई recipe में नई वीडियो के साथ। तो इस तरह से आप खीर बनाएं और इन्जॉय करें।